अभ्यासी YouTube चैनल में सभी मित्रों का स्वागत है सभी वीडियो को मैंने दिन के हिसाब से बनाया है तो आपको विंती है कि मेरी चैनल में लेलिस्ट में देखकर वीडियो को दिन के हिसाब से क्रम अनुसार ही देखे तो ये वीडियो समझना आपके लिए आसान हो जाएगा और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दे चलिए तो वीडियो को आगे देखे वीडियो नहीं अंदर dhtml वीडियो जो हमाँगे छे dhtml इटले सो तो dhtml नो मटलब था चे कि dynamic html html hypertext markup language माटे वपरा चे कि जहना बता गणा बता वीडियो आपने जो ही चुक्या अने अपने अलग-अलग tag जो है जह tag static tag होई चे जहनी अंदर जह पन महाईती लखी चे यह M नी M आपने ब्रावजर नी अंदर देखाय छे फक्त यहनी अंदर आपने कई change नथी करी सकता तो कोई interaction आपने करी नथी सकता आने interaction करवा माटे ना थोड़ा जह tag जो है svg वाड़ा tag जो है जहनी अंदर पन जो आपने जो है बदी बाबातों आजे effect वाड़ी बाबातों इंटर एक्शन वाड़ी बाबातों यहने आपने dynamic html करिया चे dynamic html करिया चे कि अपने फक्त पेज ने क्रिण्य उपर जोयाज ना करिये पर यहनी साथ आपने आदान प्रदान करिये यही हं आपने साथ interaction करिया वागने खर्म नाम हो आको करिये आपने अपने माँव करी सके आपने colourver बस्तु था डबल प्रदान इयंब यह हो आपने dynamic html कि उन्दार क्तौत कि उनदर जो newer जावा स्क्रिप्ट ए स्क्रिप्टिंग लेंग्वेज छे त्यार बची जो त्रीजू जो ही है तो त्रीजू छे एक्जेमेल छे एक्स्टेंसिबल मार्कप लेंग्वेज एक्सेमेल शॉर्ट नी अंदर कहिए छे यह एक्सेंसीबल मार्कप लेंगवेज यह उप्योग करवा मावेज़े तो अब आत्रों ने समझे के आत्रों बावतों सू छे यह अंधर नी पहली बावत वीचे जोए के नीड ओफ CSS के बई CSS सू छे कास्केडिंग स्टाइल सीट छे यह चैसू अने कई रीते काम करे छे तो पहला अपड़े यह समझवानी जरूपर छे के यहनी उप्योगी तासू छे यह चै के CSS is a way of formatting items दर एक अलग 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 बावतों आपड़े अलग अलग जोई के आपड़े एक पेज ने कलर आपपो होई के एक टेबल ने कलर आपड़े तो यहनी अंधर आपड़े बदा अलग अलग attributes लखिया छे अबे आज बदा attributes छे इवा attributes ने वजहरे सारे लख्वा में आपड़े CSS वाप पड़िये छे तो जे अत्यार सुधी आपड़े टेबल मां के यहमा वापर दाता यह आपड़े क्याम नथी वापर ता यह अहीं आपड़े समझ वानु छे तो पहला आपड़े जो यह एक्ज आपड़े अपड़े एनो background color bg color करे लो pink त्रों यह पेज छे एनो आपड़े बैग्राउंड चे यह pink जोई है अब बनी सके कि आवा त्रों पेज होई सके कि 300 पेज पर होई सके तो दरेक पेज नी अंदर आपड़े आरिते लख्यों होई कि bg color equal to pink धरों के आपड़े पा खोली और नी अंदर आज ए शब्द छे ए पिंक ने बढ़ले बदलवो पड़े और बीजो सब्द मुकवानुचे के light yellow, light green वगरे मुकी तो पच ए 300-300 पेज नी अंदर अर्थम ने यह बैग्राउंड छे ए light green देखातू थसे पन आउँ करवू घनू अगरू बने चे जा आपने शू करिये छे तो कि आपने एक अलग फाइल बनाईये छे जे फाइल नी अंदर आपने एक body tag लेखे हो कि आपने body background color करवो छे pink ने बीजी घनी पुदी property आपने लखी सके बद्दाज color नी यहां में एक थी समझाईयो छे पन ए जरीत आपने बद्दाज बदाज ब आपने पहला लगता था यह दरेक ने अलग लगता ना थी पन अहीं आपने फक्त body tag लखे हो छे आन्ने आ लिंक प्रमाने अटोमेटिकली अहीं चेक कर से के body नो color करवानों छे तो यहां बदाज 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 पेज नो color light yellow कर देऊ है के light green कर देऊ तो आपने फक्त आई ने आ एकट जे CSS फाइल छे ए CSS फाइल ने अंदर चेंज यहां करी देऊ तो पछी त्यार पछी 300 फाइल होई के 300 फाइल होई ए बदीच फाइल ने अंदर आप मेड़े ए वस्सु चेंज थाई जैसे तो आ एनो उप्योगी ताचे खास आपने एकट जिग्या है एक फाइल ने अंदर वस्तुन आपने लख्ये छे औने ए धरेक जिग्या है आपने इंप्लिमेंट करिये छे अथवा एन्ने वाब परिये छे तो आँ CSS नो मेन उप्योग छे औने एना आपने घणा बदा एक्जाम्पल अवे पछी जोवा मांग एक प्रोग्रामिंग लेंग्वेज छे और एक प्रोग्रामिंग लेंग्वेज चे अने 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 नहीं करी ते उप्योगी चाथ त्यार आपड़े जो यह website बनावा माटे जह most popular language छे ए खासकरिण JavaScript आपड़े जो आपड़े जो आपड़े सवती बतारे वह पराए चेल तो एन्हों आपड़े उप्योगी ता जो यह तो आपड़े एक example ती समझे तो यह पेला आपड़े जहीं definition एन्फ है जह जावा स्क्रिप्ट इस island-scribing is a client-side scripting language तो client-side scripting language जहीं केवा माँ आवे चे तो यहने उदाहर कूँ आपड़े समझे के सू चे तो आपड़े अगव जो इगया के आपड़े जे पुन website जो भी हो एकंग कोई web page जो हो एक request मँख लिये चै нужны ए डिक्वेस्ट यहाँ web server मा जाएकछे अने web server एनने response क्रिक एने आखो page तमने आई्हा client मा बतावन चीए आपणे अगावना वीडियो ने इनदर आपणे Jim अंदर आपने समझ आपड़ी पास है आरितनो एक वेब पेज हो है कि जहने अंदर ये HTML फाइल नी अंदर ये आपने लख्यों चे के प्रेस कर से तो अदर ये बद्धो डेटा शो चाहतौ पहला अंधि शर्वι नी उपर पोस्ट ये आपने सब्स ने वेबसर्व में बजु चेक थाई पचितियां थी पाच्छु आवे यह गणों बदो समय लागी जतो तो अन्य एटला माटे जावास्क्रिप्ट जेवी स्क्रिप्टिंग लेंग्वेज बना माली जे यह HTML फाइल ने साथेज कनेक्टेड होए आज ए प्लाइंट मसीन जे एनी अंदर HTML फाइल ने साथेज लखे ली होए और यह अहियान अहियाज आज एकली बाबत नहीं पॉन जावास्क्रिप्ट बोवज कामनी बाबत छे और एना थी गणी बदी अलग अलग बाबतों थाई जह तो ए आपने जावा स्क्रिप्ट ना टूटोरेल मां जोईसू आसा चे कि तमने ख्याल आई गयो होसे ले डाइनेमिक HTML करवा माटे आपने जावास्क्रिप्ट नो पन आरीते उप्योग करे चे तो अव्य पछीन आपने जो जोई है तो यह छे एक्जेमेल एक्स्टेंडेड लेंग्वे तो ए आरीत आपड़ी पासे क्लायंट ने सर्वर होई चे कि वेब सर्वर नी अंदर ने क्लायंट नी अंदर आपने डेटा ने पास करवानी जरू पड़े चे क्लायंट पर थी सर्वर पर डेटा मौकलता होई कि सर्वर पर थी आपने क्लायंट पर डेटा लेता होई जारू कि यह वो का एक बदा employee नो data चे अने ए employee नो data आपड़े client ने उपर जो है चे तो आ रिते यह data आउसे आ टाइप ना format मा आशे दारो कि आपड़े HTML लेंदर मंगाईए तो HTML लेंदर सुथासे तो कि बदो डेटा आपड़े static मार हैसे और बदो अहीं आपड़े देखाया कर से पर आपड़े यह कर वो है कि आपड़े 9 employee नो data चे आपड़े पासे पर यह 99 employee नो data आपड़े HTML लेंदर जो है पर आपड़े HTML आप पेज आक्खू आपड़े यह थे यह ले चे तो 99 आपड़े आज रिते जोवानी जरू पर से दर वक्ते पर आपड़े यह ना करूँ है आपड़े यह करूँ जे कहिंए थी 9 data आई आवे खरो पर एणी अंदर फक्त एकट data आई देखाया कि आपड़े जह प्रमाने वस्तु बताई एज प्रमाने नो डेटा यहां देख आने बाकी ना बता डेटा हाइड रहे तो ए बदी वस्तु HTML ने अंदर पॉसीबल ना थे अन्य इतला माटे आपड़े आपड़े एक्जेमेल पाचर बापरी छे कि बदो डेटा आरे एक्जेमेल ने लखेलो डेटा यहां थे यहां आउसे अन्य एमाथी जेटलो डेटा नी जरू है इतलो जापड़े HTML ने यहां बताई सेके तो ए तो एक्जेमेल जेचे एक खासकरीने डेटा ने स्टोर करवा अने ट्रांस्पोर्ट करवा माटे वपराई जे लेके आपड़े त्रोण बाबतो जोई DHTML ने अन्दर के डायनेमिक HTML करवा माटे आपड़े CSS, JavaScript अने XML उप्योग करिये छे अवे आपड़े ए बदी एक एक बाबतो ने जोता जे के कई दिते CSS छे एने आपड़े बनावी ये वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, चैनल आगे बढ़ेगी तभी हम नए मुफ्त वीडियो अपलोड कर सकेंगे, आसा है कि आप लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करेंगे, अगर आप ये वीडियो में इस्तेमाल होने वाली PDF फाइल WhatsApp पर खर ये वाल